एडिलेट टेस्ट में भारत क्यों हारा आस्टेलिया से? क्या रहा एडिलेट टेस्ट का टर्निंग पॉइंट? भार्टी टीम एडिलेट टेस्ट में जीत के करीब आकर हार गई 374 टर्नों के लक्ष का पीछा करने उतरी भारती पारी की शिरुवात भी इस तरह हुई थी मानो लक्ष हासिल करना दूर की कोड़ी हो लेकिन मैच में एक समय ऐसा भी आया जब आस्ट्रिलेट काप्तान माइकल क्लार्ग के चहरे पर मैच हारने की चिंता दिखाई दे रही थी ऐसा तब हुआ जब विराट कोड़ी और मुर्ली विजय के बीच साज़धारी बनी मुर्ली विजय नन्यान विरोन उपर आउट हो गए लेकिन भारती कप्तान विराट कोड़ी ने ताबल तोड़ शतक लागा कर भारत की जीट की उमीदों को जिन्दा रखा मुर्ली विजय के आउट होने तक भी भारत मेच में हावी था भारत के लिए मैच की परिस्तितिया अनुकूल थी लेकिन अजीन के रहाने रोहिट शर्मा और रिदिमान साहा ने जिस तरह अपने विकेट थ्रो किये उससे भारत की मुश्किले बढ़ गई फिर भी मैच भारत के लिए बाकी था क्योंकि भारती कप्तान विराट कोहली क्रीज पर मौजूद थे विराट कोहली का आउट होना मेच का टर्निंग पॉइंट रहा है आप कह सकते हैं कि बाउन्डरी पर खड़े फिल्डर के हाथों मे केश थमा कर कोहली न अपना विकेट ऑस्ट्रेलिया को गिफ्ट किया लेकिन दूसरे छोर पर जिस तरह से विकेट गिर रहे थे उसका दबाओ भी भारती कप्तान पर साथ दिखाई दे रहा था उस सिती में तेजी से रन बनाना ही एक मात्र विकल्प था यहाँ बात और है कि कोहली ऐसा अधिक दिर तक नहीं कर पाए कोहली के आउट होने के बाद भारत के हार तै हो गई और इसे ही हम मेज का टर्निंग पॉइंट कह सकते हैं